तो आपने देखा कि अति अल्पकालीन बाजार की एक रेखा चित्र के अनुसार कैसे स्थिति प्रकट की जा सकती है। दूसरे स्वरूप की अगर हम बात करें तो वहाँ पर हम देखते हैं अल्पकालीन बाजार। अब अल्पकालीन बाजार का जो आ, समय होता है वो अति अल्पकाल से थोड़ा सा अधिक होता है, यानी कि जो विक्रेता होता है उसके पास इतना समय रहता है कि जो वस्तु की मांग है उसको एक निश्चित सीमा तक, यहाँ पर हम जिस शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं ध्यान में रखना जरूरी है, एक निश्चित सीमा तक, बहुत ज़्यादा हम नहीं कर सकते क्योंकि इतना समय ज़्यादा भी नहीं रहता और बहुत कम भी नहीं रहता है कि बिल्कुल भी एडजस्ट नहीं किया जा सके। तो एक निश्चित सीमा तक यानी कि जितना विक्रेता के पास स्टॉक है वहाँ तक वो उसकी पूर्ति को बढ़ा सकता है। किस तरह से हम इसको रेखा चित्र द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं, आइए देखते हैं।
अल्पकाल में मूल्य निर्धारण के लिए जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स पर वस्तु की मात्रा और रेखा ओ वाई पर वस्तु का मूल्य प्रदर्शित किया जाएगा। यहाँ हम देखते हैं कि डी डी प्रारंभिक मांग वक्र और एस एस प्रारंभिक पूर्ति वक्र है। ये दोनों वक्र एक दूसरे को ई बिंदु पर काटते हैं, यानी कि जहाँ मांग और पूर्ति वक्र दोनों को ई बिंदु पर काटते हैं तो वही ई बिंदु प्रारंभिक संतुलन बिंदु कहलाएगा। अब अगर मांग बढ़ जाती है, यानी मांग बढ़कर डी वन डी वन हो जाती है, तो उत्पादक अधिक से अधिक उत्पादन करने के लिए प्रेरित होगा क्योंकि वस्तु की मांग बढ़ रही है, और इसके कारण जो पूर्ति होगी वो बढ़कर एस वन एस वन हो जाएगी। इस प्रकार यहाँ पे जो हमको नया संतुलन बिंदु प्राप्त होगा वो होगा ई वन, और नया संतुलन मूल्य ओ पी वन या ई वन क्यू वन होगा। इसी प्रकार हम देखते हैं कि मांग में वृद्धि होने पर भी पूर्ति नहीं हो पाती तो नया संतुलन मूल्य ओ पी टू होगा। यानी यहाँ पर इस पूरे रेखा चित्र से स्पष्ट हो जा रहा है कि अगर अल्पकाल में वस्तु का मूल्य मांग और पूर्ति की सापेक्षिक शक्तियों के द्वारा निर्धारित किया जाता है, लेकिन फिर भी इसमें मांग की जो भूमिका होती है वो अधिक महत्वपूर्ण होती है।
अब अगर हम बात करें दीर्घकालीन बाजार की, तो जैसे कि नाम से स्पष्ट है, दीर्घकाल में इतना समय रहता है विक्रेता के पास कि वो अपने बाजार की जो वस्तु होती है उसको मांग के अनुसार काफ़ी हद तक पूर्ति में उसको एडजस्ट कर सकता है, यानी वो अपने साधनों में थोड़ा बहुत जितने हैं उसके पास उपलब्ध उसमें परिवर्तन करके थोड़ा बहुत टेक्निक को भी वो परिवर्तित करके पूर्ति को ज़्यादा से ज़्यादा एडजस्ट करने का वो प्रयास कर सकता है। किस तरह से हम इसको एक ग्राफ द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं, आइए देखते हैं।
दीर्घकाल में मूल्य निर्धारण के लिए जब हम वक्र का निर्माण करते हैं तो क्योंकि हमने जाना कि दीर्घकाल के समयावधि में सभी साधनों को हम परिवर्तित करके, समायोजन करके मांग के अनुरूप हम जो पूर्ति होती है उसको समायोजित कर सकते हैं। और हमने ये भी देखा कि इस अवधि में वस्तु का मूल्य उसकी औसत न्यूनतम लागत के बराबर होता है। तो इस आधार पर जब हम वक्र का निर्माण करते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो प्रकार के वक्र का निर्माण हम यहाँ पर करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि पहले वक्र में वस्तु की मात्रा का मूल्य से संबंध दर्शाया गया है और यहाँ हम देखते हैं कि रेखा ओ पी कीमत का निर्धारण करती है और ऐसी दशा में वस्तु की जो पूर्ति है वो ओ क्यू तक है और यहाँ पर जो वस्तु की कीमत का निर्धारण ओ पी होता है वही फर्म के द्वारा स्वीकार किया जाता है, क्योंकि ये दोनों रेखाएँ जो है वो आपस में एक दूसरे को यहाँ पर ई बिंदु पर काटती हैं। दूसरा वक्र अगर हम देखें जिसमें वस्तु की मात्रा का उसके आगम या लागत के साथ संबंध दर्शाया गया है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मात्रा और ओ वाई अक्ष पर जहाँ वस्तु की लागत या आगम को हमने दर्शाया है, वहाँ पर अगर दीर्घकालीन औसत लागत यानी एल ए सी और दीर्घकालीन सीमांत लागत एल एम सी को देखें तो वो एक दूसरे के बराबर है। यहाँ फर्म का जो संतुलन है वो हम देख रहे हैं कि पी बिंदु पर प्राप्त होता है, क्योंकि फर्म जो है वो ओ के मात्रा बेचकर न्यूनतम औसत लागत ओ आर पर यहाँ पर उत्पादन कर रही है और फर्म को यहाँ सामान्य लाभ प्राप्त हो रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि P equal to L A C equal to L M C equal to L A R equal to L M R. इस आधार पर हम कह सकते हैं कि दीर्घकाल कीमत को ही सामान्य मूल्य कहा जाएगा।
अब अगर हम बात करें अति दीर्घकालीन बाजार की, तो अति दीर्घकालीन बाजार यानी कि एक लंबी प्रक्रिया, स्थिर जो प्रक्रिया होती है, स्थिर कीमत की जो के बाजार होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। यानी इतना लंबा समय होता है कि पूरा का पूरा, जैसे हमने देखा था, पैमाने का प्रतिफल ही चेंज हो जाता है, पूरे के पूरे पूरा सिस्टम जो होता है प्रोडक्शन का वो हम चेंज कर सकते हैं। उत्पादन के जो पांच साधन होते हैं उनमें पूरा का पूरा हम परिवर्तन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जिस बाजार की बात कर रहे हैं वो ज़्यादातर टिकाऊ वस्तुओं का बाजार होता है, जैसे हमने देखा कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम जो होते हैं, भवन निर्माण संबंधी जो आइटम होते हैं या दैनिक उपयोग की चीज़ों के जो बाजार होते हैं जिनमें हमेशा मांग बनी रहती है, इस तरह के जो बाजार, इस तरह की वस्तुओं के जो बाजार होते हैं, अति दीर्घकालीन बाजार में वहाँ पर हम उनका क्रय विक्रय करते हैं। और यहाँ पर जो मूल्य निर्धारण होता है वो पूरा का पूरा मांग और पूर्ति की शक्तियों पे पूरा का पूरा वो आधारित होता है।
हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अल्पकाल में भी समय रहता है पूर्ति के अनुरूप मांग को एडजस्ट करने का, लेकिन दीर्घकाल में बहुत ज़्यादा समय रहता है। सुनने में दोनों चीज़ें एक ही जैसे लगती है कि थोड़ा समय रहता है, ज़्यादा समय रहता है, लेकिन दोनों के पास पर्याप्त समय है। दोनों ये मान रहे हैं कि पूर्ति को मांग के अनुरूप हम एडजस्ट कर सकते हैं। फिर भी इनमें थोड़ा सा डिफरेंस भी है, अंतर भी है। आइए देखते हैं कि अल्पकाल और दीर्घकाल बाजार में मूल्य निर्धारण करने में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है।
अल्पकाल और दीर्घकाल में अंतर। अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा केवल परिवर्तनशील साधन की मात्रा बढ़ाकर ही संभव है। दीर्घकाल में उत्पादन की मात्रा स्थिर और परिवर्तनशील दोनों प्रकार के साधनों में वृद्धि करके की जा सकती है। अल्पकाल एक ऐसी अवधि है जो उत्पादन के स्थिर साधनों में परिवर्तन लाने के लिए आवश्यक समय से कम होती है, लेकिन दीर्घकाल वह समय अवधि है जिसमें उत्पादक आवश्यकता अनुसार उत्पादन के समस्त साधनों में परिवर्तन कर सकता है। अल्पकाल में उत्पादन के साधनों को दो भागों में बांटा जा सकता है, स्थिर साधन और परिवर्तनशील साधन, जबकि दीर्घकाल में स्थिर एवं परिवर्तनशील साधनों के बीच अंतर समाप्त हो जाता है। अल्पकाल में वस्तु के मूल्य निर्धारण में मांग का अधिक प्रभाव पड़ता है, जबकि दीर्घकाल में मूल्य निर्धारण में मांग की तुलना में पूर्ति का अधिक प्रभाव पड़ता है।
बाजार में जब हम मूल्य निर्धारण की बात करते हैं तो हम दो तरह के मूल्यों का निर्धारण करते हैं। एक है बाजार मूल्य और दूसरा जिसे हम कहते हैं वो है सामान्य मूल्य। तो अगर हम बाजार मूल्य यानी कि मार्केट प्राइस की बात करें तो इसके बारे में जो कुछ बिंदु हमको यहाँ पर निकल के आते हैं उसके बारे में हम देखें तो ये जो बाजार मूल्य होता है ये अस्थायी संतुलन के द्वारा निर्धारित होता है, यानी बहुत समय, बहुत लंबे समय तक एक बाजार में टिका नहीं रहता है, अस्थायी होता है, जल्दी जल्दी परिवर्तित होता है। दूसरे अगर हम इस पर एक नज़र डालें तो देखते हैं कि बाजार मूल्य जो है वो पूर्णतः वस्तु की मांग से निर्धारित होता है। वस्तु की मांग कैसी है, अगर बहुत ज़्यादा वस्तु की मांग है तो जो विक्रेता होता है वो ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के लिए कीमत को बढ़ा देता है, या वस्तु की मांग नहीं है तो अपने स्टॉक को क्लियर करने के लिए, बेचने के लिए वो कभी-कभी कीमत को वो कम भी कर देता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो मूल्य निर्धारण की जो शक्ति है वो पूरी की पूरी यहाँ बाजार मूल्य के अंतर्गत मांग पे डिपेंड है। तीसरा हम इसके बारे में कह सकते हैं कि बाजार मूल्य के निर्धारण में मांग की शक्ति सक्रिय रहती है, जैसे अभी हमने देखा। कहने का मतलब ये है कि पूर्ति की अपेक्षा मांग की जो शक्तियां हैं वो अधिक सक्रिय रहती है। तो इन बिंदुओं के आधार पर हमने बाजार मूल्य का अर्थ समझा। अब आइए देखते हैं कि क्या विशेषताएं हैं इसकी।
तो बाजार मूल्य की विशेषताओं की अगर हम बात करें तो इसकी सबसे पहली जो विशेषता है वो है कि बाजार मूल्य घटता बढ़ता रहता है। जैसे मैंने अभी आपको बताया, अस्थायी होता है, मांग के अनुरूप बहुत जल्दी जल्दी घटता है, दिन प्रतिदिन या कई बार जो दैनिक उपयोग की वस्तुओं का बाजार रहता है वो घंटे प्रति घंटे में भी बदलता है, यानी बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट होता है। यहाँ पे कीमतें जो होती हैं बहुत जल्दी जल्दी घटती बढ़ती हैं। दूसरा इसकी विशेषता की बात करें तो अस्थायी, अब क्योंकि जल्दी जल्दी घट बढ़ रहा है यानी कि इसको हम कहेंगे कि ये अस्थायी है। तीसरी विशेषता की अगर हम बात करें तो ये सभी तरह की वस्तुओं का होता है। शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तु दैनिक उपभोग की वस्तुओं का भी होता है और कई बार ये शीघ्र नष्ट न होने वाली जो वस्तुएं हैं उनका भी ये हो सकता है। यानी वहाँ पे भी ऐसी कंडीशंस उत्पन्न हो सकती है जब वस्तु की मांग के अनुरूप जो कीमत है उसमें जल्दी जल्दी परिवर्तन होता है। अगली अगर हम बात करें कि बाजार मूल्य तथा मांग में अगर हम संबंध की बात करें, क्योंकि हम मांग और पूर्ति के दृष्टिकोण से यहाँ पूरा अध्ययन कर रहे हैं, तो अगर बाजार मूल्य का मांग से अगर हम संबंध की बात करें तो यहाँ पे अनुपातिक संबंध होता है, यानी मांग के साथ बाजार मूल्य बढ़ता है और मांग के साथ ही बाजार मूल्य घट जाता है। अगली हम इसकी विशेषता की बात करें तो लागत यानी कि उत्पादन लागत से इसका कोई संबंध नहीं होता, इसका संबंध होता है सिर्फ मांग से, मांग के अनुसार ये घटता बढ़ता है, उत्पादन लागत का इससे कोई लेना देना नहीं है। अगली विशेषता की बात करें तो यहाँ पर हमने जैसे कि इसके अर्थ में ही देख लिया था कि मांग की जो शक्ति होती है वो प्रभावित होती है, जबकि पूर्ति यहाँ पर निष्क्रिय होती है। पूर्ति तक हम जा ही नहीं पाते, हम सिर्फ मांग के अनुसार ही कीमत का निर्धारण करते हैं। अगले इसके अगर हम बात करें तो हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो ये जो एक्चुअली बाजार मूल्य जो होता है वास्तविक मूल्य होता है। व्यवहारिक जीवन में इस तरह का होता है कि वस्तु की मांग अगर बढ़ रही है बहुत ज़्यादा तो जल्दी से जो विक्रेता होते हैं लाभ प्राप्त करने के लिए उसकी कीमत बढ़ा देते हैं, या मांग हो ही नहीं रही है, सामान अगर ख़राब होने वाला है, ख़राब हो रहा है तो उसकी कीमत कम कर देते हैं। तो रियल में ऐसा होता है, वास्तविक जीवन में ये स्थिति हमको देखने को मिलती है। इसलिए हम कहते हैं कि जो बाजार मूल्य है वो वास्तविक मूल्य है। अगला जब हम बात करते हैं तो हम देखेंगे कि बाजार मूल्य जो होता है, जब हम सामान्य मूल्य के बारे में आगे पढ़ेंगे तो हम जानेंगे कि बाजार मूल्य जो है वो सामान्य मूल्य के आसपास घूमते रहता है, उसके इर्द गिर्द आने की इसकी जो आदत है वो हमेशा बनी रहती है। तो बाजार मूल्य के बाद अगर अब हम सामान्य मूल्य की बात करें तो आइए देखते हैं कि सामान्य मूल्य क्या है। सामान्य मूल्य की जो दशाएं होती हैं वो बाजार में मांग और पूर्ति के स्थायी शक्तियों के द्वारा उसका निर्धारण हम यहाँ पर करते हैं। यानी कि जैसे हमने बाजार मूल्य के बारे में जाना कि अस्थायी होता है, बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तित होता रहता है, तो सामान्य मूल्य के बारे में हम कह सकते हैं कि स्थायी होता है, काफ़ी लंबे समय तक वही मूल्य चलते रहता है। उसके बाद हम अगर इस मार्शल की परिभाषा के अनुसार इसको और अच्छे से जानना चाहें तो हम देखते हैं कि समान मूल्य वह मूल्य है जो कि आर्थिक शक्तियों द्वारा दीर्घकाल में निश्चित किया जाता है, यानी कि काफ़ी लंबा समय होता है, मांग को पूर्ति के अनुरूप हम एडजस्ट करते हैं और उसके बाद हम कीमत का निर्धारण यहाँ पर करते हैं।
साथ में अगर हम इसको विशेषता को देख लें तो हम सामान्य मूल्य को और अच्छे से समझ पाएंगे और उसके बाद हम बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य के डिफरेंस को बहुत अच्छे से समझ लेंगे। तो सामान्य मूल्य की विशेषताओं को हम देखें तो देखते हैं कि स्थायी होता है, जबकि हमने बाजार मूल्य के अंतर्गत देखा था कि वो अस्थायी होता है, बहुत जल्दी जल्दी फ्लैक्चुएट होता है, बदलता है। लेकिन क्योंकि सामान्य मूल्य के बारे में हमने देखा कि दीर्घकालीन बाजार का ये मूल्य है, मांग और पूर्ति की स्थायी शक्तियों से निर्धारित होता है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एक स्थायी मूल्य है। दूसरी हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि ये सीमांत लागत और औसत लागत के बराबर होता है। जब हमने सीमांत लागत और औसत लागत के आधार पर कीमत निर्धारण पढ़ा था तो वहाँ पर जब सामान्य मूल्य के अंतर्गत जो कीमत निर्धारण होता है वही वही एक ऐसी स्थिति होती है जब सीमांत लागत और औसत लागत को ध्यान में रखते हुए कीमत का निर्धारण किया जाता है। तीसरी दशा इसकी कहती है कि काल्पनिक होता है। जैसे मैंने भी आपको बताया कि वास्तव में बाजार मूल्य की जो दशाएं होती है वो वास्तविक से लगती है, रियल लाइफ में ऐसा होता है। लेकिन इसके बारे में जब हम आगे और अध्ययन करेंगे तो कहीं ना कहीं जो सामान्य मूल्य है वो काल्पनिक लगता है, क्योंकि स्थिर जो कीमतें रहती हैं वो काफ़ी लंबे समय तक रहती ही नहीं है, बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तित होती रहती हैं। अगला इसके बारे में कहें तो पूर्ति का इसमें सक्रिय प्रभाव होता है। जैसे हमने बाजार मूल्य में देखा था कि मांग का प्रभाव होता है, लेकिन सामान्य मूल्य में पूर्ति का प्रभाव होता है। यानी कि पूर्ति अगर पर्याप्त मात्रा में बनी हुई है तो कीमत जो होता है वो होती है वो स्थिर रहती है, बहुत जल्दी फ्लैक्चुएट नहीं होती। लेकिन पूर्ति अगर कम होने लगी, कम स्टॉक है हमारे पास, तो विक्रेता जो होता है वो जल्दी से वस्तु की कीमत जो होती है उसको बढ़ा देता है। तो इस तरह से पूर्ति का यहाँ पर सक्रिय प्रभाव बना रहता है। अगली हम बात करें कि मूल्य निर्धारण की, तो यहाँ पर भी मूल्य निर्धारण मांग और पूर्ति का जो संतुलन है, जैसे हमने अभी तक देखा मांग और पूर्ति का संतुलन बिंदु, उसी संतुलन बिंदु के आधार पर सामान्य मूल्य में भी वस्तु की कीमत का निर्धारण होता है। अब अगर एक महत्वपूर्ण बिंदु को देखें, महत्वपूर्ण बात करें जो परीक्षा के दृष्टिकोण से भी काफी उपयोगी है, कि जो सामान्य मूल्य है वो एक धुरी है, एक ऐसी धुरी है जिसके इर्द गिर्द बाजार मूल्य जो है वो चक्कर लगाते रहता है। कभी बाजार मूल्य सामान्य मूल्य से ऊंचा हो जाता है, कभी नीचे हो जाता है, कभी फिर ऊंचा हो जाता है। एक ज़्यादा समय तक वो ऐसा ऊंचा नीचा नहीं रह पाता है। एक समय ऐसा आता है जब वो वापस जो बाजार मूल्य है वो आकर सामान्य मूल्य में मिल जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि सामान्य मूल्य जो है वो बाजार मूल्य के लिए एक धुरी का काम करता है। तो हमने बाजार मूल्य के बारे में भी जाना और हमने सामान्य मूल्य के बारे में भी जाना। अब आइए देखते हैं कि दोनों में अंतर क्या है। तो अगर आप बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य की विशेषताओं को बहुत अच्छे से समझ गए हैं तो हम अंतर को बहुत अच्छे से आसानी से समझ सकते हैं। आइए देखते हैं कौन-कौन से अंतर हैं।
बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य में अंतर। बाजार मूल्य अस्थायी होता है और ये प्रतिदिन परिवर्तित होता रहता है, जबकि सामान्य मूल्य स्थायी होता है, यानी कि बहुत समय के बाद परिवर्तित होता है। बाजार मूल्य अल्पकालीन होता है और सामान्य मूल्य दीर्घकालीन होता है। बाजार मूल्य वस्तु की मांग एवं पूर्ति के अस्थायी संतुलन द्वारा निर्धारित होता है और सामान्य मूल्य वस्तु की मांग और पूर्ति के स्थायी संतुलन द्वारा निर्धारित होता है। बाजार मूल्य को वस्तु का मांग पक्ष अधिक प्रभावित करता है, जबकि सामान्य मूल्य को पूर्ति पक्ष प्रभावित करता है। बाजार मूल्य वास्तविक मूल्य होता है, जबकि सामान्य मूल्य काल्पनिक मूल्य होता है। बाजार मूल्य अस्थायी कारणों तथा आकस्मिक घटनाओं द्वारा प्रभावित होता है, जबकि सामान्य मूल्य स्थायी कारणों एवं दीर्घकालीन घटनाओं के द्वारा प्रभावित होता है। बाजार मूल्य वस्तु के उत्पादन लागत से कम अथवा अधिक हो सकता है, लेकिन सामान्य मूल्य वस्तु के उत्पादन लागत से कम या अधिक न होकर सदैव उसके बराबर ही होता है। बाजार मूल्य पुनरुत्पादनीय तथा निरुत्पादनीय दोनों प्रकार की वस्तुओं का होता है, यानी जिनका उत्पादन फिर से किया जा सकता है और जिनका उत्पादन दोबारा नहीं किया जा सकता, दोनों ही तरह की वस्तुओं का होता है। लेकिन सामान्य मूल्य केवल पुनरुत्पादनीय यानी केवल उन्हीं वस्तुओं का होता है जिनका फिर से उत्पादन किया जा सकता है।
तो हमने देखा कि बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य में क्या अंतर है। अब अगर हम अंतर के बाद इनमें समानता की बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जैसे अभी तक हमने इसकी विशेषताओं या इसके अर्थ के बारे में हमने जाना कि बाजार मूल्य जो होता है वो बहुत जल्दी जल्दी बदलता है, लेकिन सामान्य मूल्य थोड़ा सा स्थिर रहता है। लेकिन बाजार में जो दशाएं होती है कीमत निर्धारण की, उसमें जो बाजार मूल्य होता है वो लंबे समय तक फ्लैक्चुएट नहीं कर पाता है और मांग और पूर्ति की शक्तियां कुछ इस तरह से उसको प्रभावित करती हैं कि धीरे-धीरे आकर वो सामान्य मूल्य में मिल जाता है। अब इसके संबंधों को या इनमें समानताओं को जानने के लिए हम एक ग्राफ का अध्ययन करेंगे। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण ग्राफ है। इस प्रश्न को कई बार घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है। जैसे कि हमने एक पॉइंट यहाँ पे देखा कि बाजार मूल्य जो है वो सामान्य मूल्य के इर्द गिर्द घूमता रहता है, इसे ग्राफ द्वारा समझाइए। या कई बार दोनों में बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य में क्या समानता है, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है और किस तरह से हम इन दोनों मूल्य के संबंध को ग्राफ द्वारा प्रदर्शित करते हैं, आइए देखते हैं।
बाजार मूल्य और सामान्य मूल्य के संबंध को दर्शाने के लिए हमने यहाँ पर जो ग्राफ बनाया है उसमें ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मांग और पूर्ति तथा ओ वाई अक्ष पर वस्तु की कीमत दर्शाई गई है। इसके समानांतर यानी कि रेखा ओ एक्स के समानांतर जो ए बी रेखा है, इसका मतलब ये है कि वस्तु के मूल्य में ये स्थिरता को दर्शाता है, यानी ये सामान्य मूल्य की रेखा है। अब क्योंकि हमने देखा कि सीमांत मूल्य उत्पादन लागत के बराबर होता है, तो हम ये भी कह सकते हैं कि ए बी रेखा उत्पादन लागत की रेखा है। अब क्योंकि बिंदु P Q R S T बार बार ऊपर नीचे हो रहे हैं, फ्लक्चुएट हो रहे हैं, कभी मूल्य बढ़ रहा है कभी घट रहा है, मतलब ये बाजार मूल्य को बताने वाली रेखा है। क्योंकि आपने देखा कि बाजार मूल्य जो होता है उसमें बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तन होता है, कीमतें जो होती है बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तित होती हैं। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि बाजार मूल्य की रेखा और सामान्य मूल्य की रेखा एक दूसरे को M, M1, M2 और M3 बिंदु पर काटती हैं। यानी कि यहाँ हम देख रहे हैं कि जो बाजार मूल्य रेखा है वो सामान्य मूल्य रेखा के ऊपर नीचे इस तरह से वो घूम रही है। लेकिन ये जो क्रम है ये काफी लंबे समय तक नहीं चल पाता और ये जो बाजार मूल्य रेखा जो है वो सामान्य मूल्य रेखा में आकर मिल जाती है। इसलिए हम ये भी कहते हैं कि बाजार मूल्य की जो प्रवृत्ति होती है वो सदैव सामान्य मूल्य की ओर जाने की रहती है। कई बार परीक्षा में जो प्रश्न होता है वो इस तरह से भी पूछ सकता है कि क्या कारण है कि बाजार मूल्य की प्रवृत्ति सदैव सामान्य मूल्य के पास आने की रहती है, या कई बार इसे इस तरह से भी कह सकता है कि बाजार मूल्य सामान्य मूल्य के इर्द गिर्द घूमता है, इसे समझाइए। या फिर ऐसा भी पूछ सकता है कि बाजार मूल्य तथा सामान्य मूल्य में संबंध क्या है। तो इस ग्राफ और स्पष्टीकरण के आधार पर आप इसका जो उत्तर है वो आसानी से दे सकते हैं।
तो इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस तरह से बाजार में जो मांग और पूर्ति की शक्तियां हैं वो कीमत को प्रभावित करती हैं। कभी वो समय के आधार पर, कभी मांग के आधार पर और कभी पूर्ति के आधार पर कीमतों को बदलती रहती हैं। साथ में हमने ये भी जाना कि अलग-अलग समयावधि में बाजार में जिन कीमतों का, वस्तु की जिन कीमतों का निर्धारण होता है उस पर किन-किन दशाओं का प्रभाव पड़ता है।